बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पेज नंबर 162 से। तो 162 तक हमने 162 के यहाँ पे light travels in straight line को हमने कल कंप्लीट किया था। आज उसके लिए हम एक्टिविटी करेंगे। 162 में एक्टिविटी ना, एक्टिविटी नंबर वन यहाँ से शुरू करेंगे, ठीक है। तो एक्टिविटी नंबर वन हमें ये चीज़ दिखाने के लिए किस तरह से हम बता सकते हैं कि लाइट एक स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है। कैसे पता चलेगा कि लाइन एक सीधे रास्ते को पकड़ के जाता है, यानी लाइट टेढ़े मेढ़े रास्ते को नहीं पकड़ता, वो सीधे रास्ते से जाता है। कैसे पता चलेगा? तो इस एक्टिविटी को देख लो। <clears throat> Light a candle on the table. आपको सबसे पहले जैसे इस टेबल में दिखाया गया वैसे ही एक कैंडल को लाइट करना है, एक कैंडल को जलाना है। लाइट का मतलब जलाना, कैंडल मोमबत्ती, ठीक है। Take a straight hollow pipe and try to see the flame through it. फिर आपको क्या करना है, एक होलो पाइप लेना है। होलो पाइप का मतलब होलो अंदर, अंदर से खाली, यानी अंदर से जिसमें पूरी तरह से खाली हो, ऐसा एक पाइप लेना है। जैसे कि हमारे पाइप का होता है अंदर से खाली होता है ना, तो ऐसा पाइप लेना है, ठीक है। और फिर हमें लाइट के फ्लेम को देखना है। फ्लेम मतलब जो यहाँ पे आग है ना, कैंडल की यहाँ पे जो आग है ना, उसको हम फ्लेम बोलते हैं, ठीक है। फिर उस फ्लेम को देखना है, उस आग को देखना है। तो एक बार आप स्ट्रेट सा पाइप ले लोगे ना तो आपको नज़र आएगा वो फ्लेम, तो वो लाइट जो है वो नज़र आएगा जब आप स्ट्रेट पाइप ले लोगे, सीधा सा पाइप जैसे कि फर्स्ट में लिया हुआ है। अब सेकंड में क्या करना है, now bend the pipe and try to see the flame. उसके बाद सेकंड में आप इस तरह से बेंड कर देना है पाइप को, जैसे कि हमारे यहाँ इस पाइप को बेंड कर दिया ना, अब आप भी क्या करोगे, पाइप को बेंड कर दोगे। उसके बाद फिर से फ्लेम को देखोगे, ठीक है ना, फिर से इस फ्लेम को देखोगे, यहाँ पे जो फ्लेम है हमारा, इस फ्लेम को फिर से देखोगे, क्या इस बार आपको नज़र आएगा? नहीं। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि हमें पता है हमारा लाइट सीधे रास्ते से गुजरता है, यानी उसका रास्ता सीधा होता है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हो गया, देखो मैं इसी इमेज में दिखा दूंगा। इसका मतलब ये हो गया लाइट यहाँ से यहाँ तक तो आएगा, ये तो सीधा है, लेकिन इसके बाद अब इसको टेढ़े रास्ते से नहीं जाना है, ऊपर ये नहीं जा पाएगा, इसीलिए इस बंदे को यहाँ पे लाइट नज़र नहीं आएगा। जबकि हमारे इस वाले केस में, ये वाला केस, यहाँ पे क्या होगा, क्योंकि हमारे लाइट को सीधा ही जाना है तो इसको नज़र आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये एक्टिविटी सिंपल सा था। अब आगे, <clears throat> from the above activity it is clear that light can be seen only through a straight tube. तो ऊपर वाले एक्टिविटी से हमें ये क्लियर हो गया, साफ हो गया कि लाइट जो है वो एक सीधे से ट्यूब से ही ट्रेवल करता है, यानी हम अगर लाइट को देखना चाहते हैं तो हमें एक सीधा सा पाइप लेना पड़ेगा। This shows called rectilinear propagation of light. यहाँ से हमें क्या पता चलता है, रेक्टिलिनियर प्रोपोगेशन ऑफ लाइट का पता चल जाता है। रेक्टिलिनियर का मतलब एक सीधे रास्ते को बोलते हैं, ठीक है, रेक्टिलिनियर बोलते हैं स्ट्रेट लाइन को। तो हमें यहाँ से पता चला कि हमारा लाइट जो है ना रेक्टिलिनियर प्रोपोगेशन है। प्रोपोगेशन का मतलब चलना, प्रोपोगेशन का मतलब चलना या फैलना, ठीक है। तो हमें ये पता चला लाइट जब भी फैलता है तो वो सीधे रास्ते से फैलता है, यानी ऐसे ऐसे नहीं फैलेगा, ऐसे टेढ़ा मेढ़ा नहीं फैलेगा। कैसे फैलेगा? यहाँ से, जैसे कि हमारा लाइट जा रहा होगा तो कैसे जा रहा होगा, ऐसे सीधे ऐसे सीधे, ऐसे सीधे सीधे जा रहा होगा, ठीक है? जहाँ भी जाएगा, जिस डायरेक्शन में भी जाएगा, वो सीधे लाइन में जाएगा, ठीक है ना? इस सीधे रास्ते पे चलने को हम रेक्टिलिनियर प्रोपोगेशन कहते हैं। रेक्टिलिनियर का मतलब सीधा, स्ट्रेट, एंड प्रोपोगेशन का मतलब चलना या फैलना, ठीक है? अब नीचे चलो। Take three rectangular pieces of cardboard, make holes in them at exactly the same level. पहले आपको क्या करना है, तीन कार्डबोर्ड लेना है, जैसे यहाँ पे लिया हुआ है। फिर उस कार्डबोर्ड पे एक ही लेवल पे, यानी एक ही बराबरी पे, जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है ना, एक बराबरी के लाइन के अकॉर्डिंग तीनों में होल बनाना है। यहाँ पे भी एक सुराख, यहाँ पे भी एक सुराख, यहाँ पे भी एक सुराख, लेकिन वो तीनों सुराख जो है एक लेवल पे होना चाहिए, एक ऊपर एक नीचे नहीं होना चाहिए, एक ही लेवल पे तीनों कार्डबोर्ड में। कार्डबोर्ड के साथ रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगुलर हम किसको बोलते हैं, जिसके ऐसे चार कोने होते हैं, ठीक है ना। तो ऐसे कार्डबोर्ड में एक ही लेवल पे आपको तीन सुराख बनाना है, ठीक है। कीप ए बर्निंग कैंडल, अच्छा उसके बाद make them stand straight on a table using some support. उसके बाद क्या करो, एक टेबल पे उसको सीधे सीधे खड़ा रखना है, जैसे कि इस पे रखा हुआ है एक टेबल पे ये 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 तीनों को सीधे करके खड़ा रखा हुआ है, ठीक है। तो आपको भी वैसे ही रखना है, सपोर्ट देना है, सपोर्ट मतलब मजबूती देना है, ठीक है। Keep a burning candle on the table with its flame at the level of holes. उसके बाद आप क्या करोगे, इसके टेबल के साइड पे आप एक कैंडल को लाइट करोगे। कैंडल को लाइट करने का मतलब कैंडल को जला के रखोगे, लेकिन उस कैंडल का फ्लेम जो आग है ना, यहाँ पे जो इस कैंडल का आग है वो भी क्या होना चाहिए, वो भी उन होल्स के लेवल पे होना चाहिए, इन होल्स के बराबरी पे होना चाहिए, इससे ऊपर इससे नीचे नहीं होना चाहिए। जो होल तीन है ना, एक दो तीन, इन तीनों होल के बराबरी पे हमारा फ्लेम होना चाहिए। फ्लेम मतलब आग, जो आग है ना जला हुआ उसको फ्लेम बोलते हैं, ठीक है। Now adjust the cardboard so that you can see the candle flame through the holes. उसके बाद आप कार्डबोर्ड को उसी तरह से एडजस्ट कर लो ताकि आपको क्या हो जाए, आपको क्लियरली नज़र आ जाए कौन सा ये लाइट आपको सीधे नज़र आए। ऐसे एडजस्ट कर लेना, एडजस्ट मतलब बराबर कर लेना इन कार्डबोर्ड को, ठीक है। अब आगे सुनो, <clears throat> यहाँ से हमें क्या पता चलता है, यहाँ से हमें ये पता चलता है कि लाइट जो है वो एक सीधे रास्ते से ट्रेवल करती है। जैसे ये जो लाइन है ना, इस लाइन से सीधे लाइट ट्रेवल करेगा, सीधे रास्ते से, ठीक है ना। अब चलो आगे बढ़ते हैं। अब पेज नंबर 63 पे लिखा हुआ है, you will find that the flame can only be seen when the holes are exactly in a straight line. यहाँ से आपको क्या नज़र आएगा, वो फ्लेम, वो आग तभी नज़र आएगा जब तीनों होल एक सीधे, एक स्ट्रेट लाइन पे होगा, सीधा सा लाइन पे होगा। जैसे इसी लाइन के इर्द गिर्द वो होल होना चाहिए और फ्लेम भी वहीं पे होना चाहिए, तभी आपको ये लाइट नज़र आ गया। अगर ऐसा कुछ हुआ, मान लो अगर ऐसा हुआ जैसे कि ये लाइन है, अगर आपने होल यहाँ पे, एक होल यहाँ पे, एक होल यहाँ पे कर दिया कार्डबोर्ड के, तो फिर आपको लाइट नज़र नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि लाइट ऐसे नहीं चलता, ऐसे टेढ़े टेढ़े मेढ़े रास्ते से नहीं चलता, लाइट सीधे रास्ते से चलता है, ठीक है। इसीलिए तीनों होल जो है ना, तीनों रेक्टेंगुलर कार्डबोर्ड के होल्स जो है ना, वो एक ही लाइन में होना चाहिए, तभी तो वो सीधे आ जाएगा लाइट हमारी तरफ, ठीक है। If you disturb one of the cardboard you will no longer be able to see the flame. अगर उन तीनों कार्डबोर्ड में से किसी एक को भी डिस्टर्ब करोगे, डिस्टर्ब करने का मतलब उसकी पोजीशन को चेंज करोगे, तो आपको क्या हो जाएगा, you will no longer be able to see the flame, तो आपको फ्लेम नज़र नहीं आएगा, ठीक है ना। अब आगे बढ़ते हैं। <clears throat> ट्वेल्व पॉइंट फाइव पे हमारा है रे एंड बीम। रे क्या होता है, बीम क्या होता है, वो सुन लेते हैं। पहला चीज़ हमारा क्या है, रे है। तो रे के बारे में क्या कहे, अच्छा चलो रे एंड बीम दोनों इसी में होगा, पहला रे होगा फिर beam. A very narrow path of light is represented by a straight line with an arrowhead on it showing the direction of light. यानी अगर आप लाइट के एक बहुत नेरो से रास्ते को, बहुत ही पतले से रास्ते को आप ले लोगे ना, बहुत ही पतला एक लाइन के बराबर का अगर कोई रास्ता ले लेगा, जैसे कि यहाँ पे एक लाइन के बराबर का लिया हुआ ना, एक लाइन के बराबर का अगर आप रास्ता ले लोगे तो आपको क्या पता चलेगा, उस लाइन के एक हेड पे आपको एरो दिखेगा। जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा है एरो, यहाँ पे भी एरो बनाया हुआ है, इन सारों पे एरो बनाया हुआ है। तो ये एरो क्या दिखा रहा है, हमें ये दिखा रहा है कि ये लाइट जो है इस डायरेक्शन में जा रहा है, जहाँ पे एरो बना है उसी डायरेक्शन में हमारा क्या हो जाएगा, वो लाइट जा रहा होगा। तो यहाँ से ये बता रहे हैं एक नेरो सा पाथ होता है जिसके ओवर हेड पे एक एरो बनाया हुआ होता है, ठीक है, और वो एरो क्या दिखाता है, लाइट के डायरेक्शन को। Such a straight line with an arrowhead on it is called ray of light. ऐसा एक स्ट्रेट लाइन जिसके एक साइड पे एरो होगा उसको हम बोलते हैं रे। तो रे हमें पता चला एक सीधा सा लाइट एक ही लाइन से बना हुआ, और एक साइड पे क्या होगा, एरो होगा, जैसे कि यहाँ पे इस इमेज में दिखाया हुआ है, इस इमेज को देख लो, ये वाला। तो इसमें आपको क्या पता चला, रे ऑफ लाइट होता है एक सीधा सा रास्ता, किस चीज़ का, लाइट का, और उस रास्ते के एक साइड पे एक एरो जैसा बनाया होगा, ठीक है, एरो हेड बनाया होगा। तो एरो हेड क्या दिखाएगा हमें, डायरेक्शन दिखाएगा, यानी लाइट इस साइड जा रहा है, ठीक है ना। अब बीम के बारे में सुन लो। A beam of light is broader and consist of several rays. अब बीम ऑफ लाइट में क्या होता है, थोड़ा बड़ा होता है, जैसे कि एक, एक ही लाइन से बना हुआ था रे। अब बीम में क्या होता है, बहुत सारे रेस से बनाया होता है। सेवरल रेस का मतलब बहुत सारे लाइन से, जैसे कि इसमें दिखाया हुआ है एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चलो बहुत सारे लाइन है ना, तो ये हमारा बीम हो गया, ठीक है। तो थोड़ा ब्राउडर होता है, ब्राउडर का मतलब थोड़ा सा मोटा होता है। हमारा रे ऑफ लाइट वो पतला होता है, एक स्ट्रेट लाइन की तरह होता है, जबकि हमारा बीम थोड़ा मोटा होता है, बहुत सारे रेस मिल के उसको बनाते हैं, जैसे कि यहाँ पे है ना। The rays can be parallel to each other.
कुछ केसेस में ये जो बहुत सारे रेस है ना एक बीम में, वो क्या होगा, वो परलल होगा। कुछ केस में परलल भी होगा। परलल मतलब सारे मिल नहीं रहे होंगे। जैसे कि मिल रहा है, ये आप देख रहे होंगे ये वाला डायग्राम, यहाँ पे कोई भी रे मिल नहीं रहा है, सीधे सीधे है, ठीक है ना। इसको हम परलल बोलते हैं। परलल का मतलब एक दूसरे से मिलेगा नहीं, सारे इक्वल डिस्टेंस पे होंगे, जैसे कि ये और ये इक्वल डिस्टेंस पे होंगे, ठीक है। तो ये आगे जाके भी नहीं मिलेगा, तो इसको हम बोलते हैं परलल, ठीक है। तो कुछ बीम ऑफ लाइट परलल भी जाता है, जैसे कि इस केस में दिखाया गया है, ठीक है। If a very small source of light is used, अगर हम छोटा सा सोर्स लेंगे, ये तो बड़े सोर्स के लिए, जैसे कि हमारा सन, हमारे सन से जो रेस आएँगे वो ऐसा परलल आएगा, ठीक है। हमारे सन से रेस कैसे आएगा, परलल। अब हम छोटा सा सोर्स ले लेते हैं, जैसे हमारा टॉर्च, वहाँ से कैसे आएगा, source of light is use, the ray will go outward. वो रे कैसे जाएगा, आउटवर्ड जा रहा होगा, जैसे कि यहाँ से बाहर की तरफ जा रहा होगा। इस इमेज में दिख रहा है ना, ये बाहर की तरफ जा रहा है, ठीक है। तो अगर परलल होगा तो बड़ा सा सोर्स होगा और सारे बाहर की तरफ, एक पॉइंट से बाहर की तरफ निकल रहा होगा ना, तो उस वक्त हमारा क्या होगा, छोटा सा सोर्स होगा, जिसको हमने क्या, बहुत स्मॉल सा सोर्स, जैसे कि हमारा टॉर्च, ठीक है ना। अब आगे देखते हैं, Transparent, translucent and opaque objects. Transparent क्या होता है, ट्रांसलूसेंट क्या होता है और ओपेक क्या होता है, वो देख लेते हैं। Consider the door of your house, the glass of the window of your house and the glass of your spectacles. तीन चीज़ों को देख लो, एक तुम्हारे घर का दरवाज़ा डोर, दूसरा तुम्हारी शीशे विंडो का शीशा, ग्लास हम शीशे को बोलते हैं जो हमारे विंडो में खिड़की में शीशा लगा होता है ना, उसको देख लेना। पहले मैंने क्या बोला, दरवाजे को देख लो, दूसरे हमारे खिड़की के शीशे को देख लो, तीसरा आप जो स्पेक्टेकल्स लगाते हो, स्पेक्टेकल्स क्या होता है, चश्मा, जो चश्मा लगाते हो उसके शीशे को देख लो, ठीक है। Are these objects the same, क्या ये सारे ऑब्जेक्ट सेम है? हमारा शीशा, हमारा दरवाज़ा और हमारे चश्मे का शीशा, क्या तीनों सेम है? नहीं। Now place a torch outside the door, outside the window and on the other side of your spectacles. एक बार के लिए क्या करो, आप एक टॉर्च ले लो, एक बार आप दरवाजे के पीछे से लाइट करो, ठीक है, बीच में दरवाज़ा आना चाहिए। एक बार आप क्या करोगे, जो हमारे खिड़की का शीशा है ना, उसके उस साइड से लाइट करोगे। तीसरी बार आप क्या करोगे, आपका जो स्पेक्टेकल्स का शीशा है ना, उसके एक साइड से स्पेक्टेकल्स के शीशे पर लाइट डालोगे। What do you observe, आपको क्या दिखाई देता है? Can you see the light through the door, window, spectacles? आपको कौन सी चीज़ के पार लाइट नज़र आता है? क्या डोर के पार नज़र आता है या शीशे के पार या स्पेक्टेकल? स्पेक्टेकल का मतलब चश्मा। तो आप खुद बोलोगे ना, दरवाजे के पार नज़र नहीं आएगा, हमारे किसके पार आएगा? शीशा और चश्मे के पार लाइट नज़र आएगा।
अब सुनो ओपेक ऑब्जेक्ट क्या होता है। The object through which light can can not pass at all like the door are said to be opaque. वो ऑब्जेक्ट्स, वो चीज़ें थ्रू विच, जिससे, थ्रू विच का मतलब जिससे, ठीक है, light can not pass at all, light pass नहीं हो सकता, लाइट गुजर नहीं सकता। वो चीज़ें जहाँ से लाइट गुजरेगा नहीं, ठीक है, जैसे कि हमारा दरवाज़ा, वो ओपेक है, जैसे कि हमारा दरवाजे के पार जाएगा लाइट नहीं, वो ओपेक हो गया, ठीक है। अब ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट सुन लो। अच्छा, ओपेक में और क्या हो सकता है, पत्थर के पार नहीं जाता, लकड़ियों के पार नहीं जाता, है ना। तो ये सारे क्या है, हमारे ओपेक चीज़ें हैं। अब ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट सुन लो। The objects through which all the light can pass like the glass in spectacles are said to be transparent. अब वो ऑब्जेक्ट्स जिसके पार जो है ना, जिसके आर पार लाइट पूरी तरह से पास हो जाती है, जैसे हमारे चश्मे की शीशा, हमारे चश्मे के शीशे से क्या होगा, लाइट पूरी तरह से पास हो जाएगा, तो वो हमारा क्या हो जाएगा, ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट। सुनो, ओपेक वो ऑब्जेक्ट जिससे लाइट आर पार नहीं जाएगा, लाइट पास नहीं हो सकता, जिसके हमारा दरवाज़ा जहाँ से लाइट गुजर नहीं सकता। ट्रांसपेरेंट वो ऑब्जेक्ट जहाँ से लाइट आराम से गुजर जाएगा, सारा का सारा लाइट, जैसे कि हमारे खिड़की का शीशा, ठीक है ना। अब तीसरा क्या है, translucent object. The object through which light can pass but not completely like the glass of some bathroom windows are said to be translucent. Translucent क्या होता है, वो ऑब्जेक्ट जिसके आर पार सारा लाइट नहीं जाता, आधा लाइट उस जगह से पार हो जाएगा, आधा लाइट पार नहीं होगा। जैसे कि हमारे बाथरूम का शीशा, इसने लिखा हुआ है like the glass of some bathroom window, जैसे कि हमारे बाथरूम के विंडो के ग्लास, वो क्या होता है, वो क्लियर वाला शीशा नहीं होता, वो थोड़ा क्या होता है, ओपेक सा होता है, तो इसको हम बोलते हैं ट्रांसलूसेंट। तीनों को सुन लो फिर से एक बार। ओपेक मतलब वो ऑब्जेक्ट जहाँ से लाइट बिल्कुल पास नहीं होगा, जैसे कि पत्थर के पार लाइट नहीं जा सकता, लकड़ी के पार लाइट नहीं जा सकता। ट्रांसपेरेंट मतलब वो ऑब्जेक्ट जहाँ से लाइट पूरी तरह से पार हो जाएगी, जैसे कि हमारा शीशा है ना। ट्रांसलूसेंट का मतलब वो ऑब्जेक्ट्स, वो चीज़ें जहाँ से आधा लाइट पार हो जाएगा, आधा नहीं होगा। Not completely, not complete के मतलब पूरा पार नहीं होगा, आधा ही पार हो जाएगा, उसको हम ट्रांसलूसेंट कहते हैं, ठीक है ना। आज यहीं तक रखते हैं, कल आगे बढ़ाएंगे।